Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. Kartik मास समाप्त हो चुका है और अब तुलसी जी के पौधे को आप सेव कर लीजिए, क्योंकि अगर आपने सर्दियों में ये पौधा खुले में रखा रहने दिया तो ये पौधा बेकार हो सकता है, सारी पत्तियां झड़ जाएंगी। और जब हम तुलसी माता की पूजा करते हैं तो हम चाहते हैं कि हमारा पौधा हरा भरा रहे, तो पूजा में भी मन लगता है और अच्छा भी लगता है। पास ही में आंवले का पौधा भी है, तो आंवले का पौधा और तुलसा जी का पौधा जो है सर्दियों में इनकी पत्तियां झड़ जाती हैं, तो कोशिश कीजिए इनको ठंड से बचा कर रखिए, खास तौर से जो रात की ठंड होती है। दिन में पूरे दिन आप धूप में रखा रहने दे सकते हैं, लेकिन जब बहुत ज़्यादा सर्दियां होती हैं जैसे कि दिसंबर जनवरी में, और जब दिन में भी कोहरा रहता है तो पाला बरसता है, यानी कि ओस की बूंद गिरती हैं, तो वो भी हमारे plant के लिए अच्छी नहीं रहती हैं। ये वो plant हैं जो कि हमने कटिंग से ग्रो किए थे और ये भी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी ग्रोथ कर चुके हैं और इनमें भी मंजरी आ रही हैं, यानी कि सीड्स बन रहे हैं, तो इनको भी हम कट कर देंगे, क्योंकि अगर plant पे सीड्स बनते हैं तो फिर plant अपनी ग्रोथ स्लो कर देता है और फिर धीरे धीरे बेकार होने लगता है। अगर आपके पास तुलसी जी के बहुत सारे पौधे हैं तो कुछ में आप सीड्स बनने दे सकते हैं, क्योंकि अगर सीड ही नहीं बनने देंगे तो फिर नए पौधे कैसे जर्मिनेट होंगे। तो इसीलिए हमारे पास भी कई सारे तुलसा जी के पौधे हैं। तो जिन तुलसी माता के आगे दिया जलाया जाता है हमने उनको अभी सेव कर लिया है। कुछ और पौधे यहाँ पर रख देंगे जिनको हमें सर्दियों से बचाना रहेगा। देखिए अगर आप सर्दियों में नहीं बचाएंगे तो कुछ इस तरह का इफेक्ट आपको देखने के लिए मिलेगा। जो पत्तियां होती हैं वो झुलसने लगती हैं और धीरे धीरे करके झड़ जाती हैं। अभी ये पौधा खुले में ही रखा हुआ था और कुछ पत्तियां देख सकते हैं आप इसमें झुलसनी शुरू हो गई हैं, ब्राउन होने लगी हैं और थोड़ा सा इसमें एफिड अटैक भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो बस अभी इनको हम क्लीन कर देंगे ब्रश की हेल्प से या नॉर्मल वाटर का स्प्रे करके, जैसे हमने गुलदाउदी के पौधे में आपको बताया है। और जो भी पौधा में आपको पोर्शन इन्फेक्टेड लगता है आप उसको कट कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप पहले ध्यान नहीं देंगे तो फिर पूरा plant बेकार हो सकता है। अब कुछ कुछ पत्तियां देखिए इसमें बेकार होने लगी हैं, क्योंकि अभी तक ही खुले में रखा हुआ था पौधा। और एक काम करना है, जैसे कि अभी हमने इसको साइड में शेड में उठाकर रख दिया है। अब शाम को क्या करेंगे, आप किसी चुनरी या दुपट्टे से आड़ कर दीजिए, हल्का सा शेड तैयार कर दीजिए, जिससे जो ठंडी हवाएं हैं रात में वो ना लगें। और आंवले के पौधे में भी आप ऐसे ही कर सकते हैं। एक बात का ध्यान देना है, अब बहुत ज़्यादा पानी पौधे में नहीं देना है, क्योंकि सर्दियों में वैसे भी पानी लगातार अगर आप देते रहेंगे, अगर आपको जल चढ़ाना है तो भी आप बहुत थोड़ा सा ही जल चढ़ाइए और फिर बाकी का जो जल है दूसरे plant में आप दे सकते हैं या फिर छोटे से लोटे से ही आप जल चढ़ा सकते हैं। जहां हमने ये प्लांट्स रखे हुए हैं ऊपर शेड है और ऊपर से ओस नहीं गिरेगी और धूप जो है वो लगभग 12 बजे के बाद इस plant पे आ जाएगी, तो 2-3 घंटे की भी धूप मिल जाए तो भी चल जाएगा plant. तो यहाँ पर साइड से इसमें धूप मिल जाएगी, कोई परेशानी की बात नहीं है। बिल्कुल ही आपको इसको छुपा कर नहीं रखना है, थोड़ी बहुत धूप हवा पानी मिलता रहना चाहिए तो plant ज़्यादा अच्छी ग्रोथ करता है। और हम हर साल आपको बताते हैं और हमारे प्लांट्स ठीक भी रहते हैं, जो कि आपसे शेयर भी किया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स की रिलेटेड वीडियोज़ आप चेक कर सकते हैं।
एक और बात, अगर आप दिया जलाते हैं तुलसी जी के आगे तो वो थोड़ा दूर को रखिए, क्योंकि उसकी गर्माहट से भी प्लांट पे इफेक्ट पड़ता है। तो बिल्कुल जड़ में आपको दिया नहीं रखना होता, थोड़ा सा दूर रखिए। अगर आपने चुन्नी से ढके हुए हैं तो सुबह को आप धूप लगने दीजिए, हवा लगने दीजिए और रात में फिर से आप ढक सकते हैं। बस एक बात का ध्यान रखिए, फ्रेश एयर मिलती रहनी चाहिए, नहीं तो बिल्कुल आपने बांध कर अगर रख दिया तुलसा जी के पौधे को तो फिर वो बेकार हो जाएंगी। इस बात का बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। खास तौर से सर्दियों में ठंडी हवा, ओस और ज़्यादा पानी देने की वजह से तुलसा जी का पौधा बेकार होता है। फिर भी अगर कुछ समझ नहीं आता आप हमसे पूछ सकते हैं। बहुत से कमेंट्स आते हैं कि सर्दियों में तुलसा जी बेकार हो रही हैं, कैसे उनको घना करें। तो सर्दियों में नई पत्तियां नहीं आती हैं और आती भी हैं तो बहुत छोटी आती हैं, तो इसीलिए फोकस कीजिए इनको सेव करने का। पत्तियां आपकी फरवरी मार्च से दोबारा आ जाएंगी, कोई परेशानी की बात नहीं है। Thank you.